रसी एटी मोग टेस्ट एक के बाद रसी एटी मोग टेस्ट टू में अब आपका स्वागत है विंडो सेवन में मैथ इंपुट पैनल कहां होता है ये पांस सेगंड का अगड़ी चालू हो गया है इसका सही उत्रकरवां केक होगा एसेसरीज इन में से कौन सी एसेसरीज नहीं है ओप्शन नमबर फोर, MS Office इस प्रशन का सही जवाब है जब बहुत से कारे कंप्टर को दिये जाते हैं और उसका प्रोसेस एक-एक करके होता है तो उसे क्या खा जाता है सही उत्रकरवांक दो है, बैच प्रोसेसिंग मोड डिसक के क्लीनप प्यूटिलिटी की उप्योगिता है और उसका सही उत्रकरवांक दो है, व्यर्थ की फाइल को अपने कंप्टर से ठाने के लिए विंडोस सेवन में एफ पाइब का क्या कारिय है प्रेटर करमांक दो है, रिफ्रेश सिस्टम डेट वज सिस्टम टाइम तारीक वज समय है, जो कंप्टर में किसके दुर्वारा संचालित होते हैं यह तो होगा इंटर्नल क्लोक डिवीडी का विस्तरत रूप है यह तो होगा इंटर करमांक है, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क यदि आप किसी एक फाइल को डॉक्यूमेट फोल्डर से कट करके म्यूजिक फोल्डर में पेस्ट करते हैं तो सेटनल म्यूजिक फोल्डर में पास सकते हैं चुकि cut करने के बाद में फाइल उस जगे से हट जाएगा और जैसे आप उसको दूसरी जगे पेस्ट करेंगे अब वेब फाइल अपनी ओरिजिनल जगे से cut हो करके और नई इस पेस पे आपको दिखाई देगा मेमोरी की गती तिवर से मंद का सही अनुकरम है और इसका सही उत्तर करवांग के एक होगा रिजिस्टर्स, कैश मेमरी, मैन मेमरी और हार्ड डेस्क Windows 7 के उप्योग को जानने और खटीन सूचना को प्राप्त करने में मदद तता अन्य कारियों के लिए किस पर क्लिक करते हैं और इसका सही उत्तर करवांग चाल होगा Help and Support MS Paint एप्लिकेशन में वक्रिय रेखा को ड्रॉ करने के लिए हम किस आइकन पर क्लिक करते हैं सही उत्तर करवांग के एक है Curve प्रिंट किये जाने वाले करेक्टर की उचाही और चोड़ाई को परदर्शित करता है उत्तर करवांग के एक सही होगा Phone Size एक Computer की बाश्या जो Zero और एक संख्याओं की मदद से लिखा जाता है क्या ख्यालाता है संख्याओं के एक होगा Machine Level Language एक Pointing युक्ती है उत्तर करवांग के एक Mouse प्रश्न का सही जवाब है की बोर्ड के जिन बटनों पर तीर का निशान होता है उन्हें खहते हैं और इस प्रश्न का सही उत्लिकेशन कीज़ है उत्र करवांग दो ये बटन टैटल बार पर उपलब्द होते हैं सिवाए एक कंप्यूटर को On अर्था चालू करने की परिक्रिया खहलाती है उत्तर करवांग तीन इसका सही उत्तर है बूटिंग स्क्रीन के सबसे निचले भाग पर आप जो एक लंबा सा बार दंडा करती देखते हैं क्या खहलाता है और इसका सही उत्तर करवांग के एक होगा टास्क बार एक आधारबूट टैक्स्ट एडिटिंग विश्यवस्तू संपादक प्रोग्राम है और यह सामाने टेक्स्ट फाइल को देखने और संपादित करने में परियुक्त होता है किसका उप्योग बड़े वजटिल टेक्स्ट डाकुमेंट को तियार करने और फॉर्मेट करने के लिए किया जा सकता है इन में से कोन सी संग्रहेन युक्ती अधिक्तम आक्डों को संग्रहित रखती है इसका सही उत्तर होगा फोल्डर सिस्टम को और क्या खहते है फोल्डर को हम डायरेक्टि सिस्टम के नाम से भी जानते हैं इस वज़ा से इस प्रशन का सही उत्तर दो होगा विंडोस 7 में नए ग्लास लाइक इफेक्ट का नाम क्या है जो डायलोग बॉक्स पर सेमी ट्रांस्परेंट इफेक्ट को परदर्शित कर सकता है और इस प्रशन का सही उत्तर होगा उत्तर करवांक एक एई आरो निमन लिखित में से कौन सी एक कम्प्यूटर बाष्चा नहीं है सही उत्तर करवांक एक होगा विंडोस 98 निमन लिके तुदारणों में से किस एक के अतिरिक्त सभी कम्प्यूटर इंपूट ही काई है और इस प्रशन का जवाब विंटर करवांक दोगा स्पीकर एक ओप्रेटिंग सिस्टम का काम है से विंडोस किस इंटरफेस पर आधारित है इस प्रशन का स्पीकर का ग्राफिकल यूजर इंटरफेस निमन लिके तुमें से कौन सा एक यूटिलिटी प्रोग्राम का उधारन नहीं है इस उत्तर गर्मांग चार होगा MS Excel नौट पैड का उप्योग करके तयार किया गया डाकुमेंट का एक्सेंशन किसके साथ इस्टोर होता है उत्तर गर्मांग केक डॉट टी एक्स्टी नौट पैड में टेक्स्ट फाइल बनती है और इसी वज़ा से इसका एक्स्टेंशन डॉट टी एक्स्टी के नाम से इस्टोर होता है लैन परियुक्त होता है इस पैड़ा सही उत्तर कर्मांग तीन होगा इस्तानिय चेत्र के नेटवर्क के लिए विंडोज एरो क्या है और इस पैड़ा सही उत्तर कर्मांग दोगा विंडोज 7 के लिए ग्राफिकल यूजर इंटरफेस देखे पैड़ा में उपर मिस्प्रिंट हो गया है यह विंडोज ऐसे नहीं है यह विंडोज एरो पड़ा जाए यहांपर कंप्यूटर का सबसे मूलबूत कौन सा प्रोग्राम है और सही उत्तर कर्मांग के एक होगा ओपरेटिंग सिस्टम आपके कंप्यूटर को विभिन प्रकार के अवांची सौट्वेर से सुरक्षा करने में कौन मदद करता है और इस प्रेशन का सही जवाब होगा उत्तर कर्मांग के एक विंडोज फायरवाल एक बेसिक टेक्स एडिटिंग प्रोग्राम है और सामाने रूप से इसको उप्योग टेक्स फाइल देखने और एडिट करने के लिए किया जाता है दो होगा नौटपेड माइक्रो प्रोसेसर के मुख्य भाग क्या है देखि इसमें कंट्रोल यूनिट और अर्थमेटिक और लोजिकल यूनिट दोनों ही माइक्रो प्रोसेसर के मुख्य भाग है अत्य उत्तर कर्मांग तीन इसका सही उत्तर होगा कंप्यूटर का नियंत्रण भाग कौन सा है सेंट्रल प्रोसेसिंग उत्तर कर्मांग तीन इसका सही उत्तर है विंडोज ओप्रेटिंग सिस्टम के स्क्रीन सेवर क्या है उत्तर कर्मांग दो एक प्रोग्राम है जो कंप्यूटर पर इमेज, एनिमेशन या कुछ समय तक कोई इन्पूट न मिलने पर ब्लैक स्क्रीन दिखाता है सही उत्तर कर्मांग दो एरो, ए, ए, आरो किसका सेंशिप्त रूप है इस प्रोग्राम का सही उत्तर कर्मांग एक होगा authentic, energetic, reflective और open देखिए, एरो से संबंदित तीन प्रकार के कुछन्स बनते हैं और इस smoke test में हमने तीनों ही प्रशनों का समायोजन कर लिया है स्क्रीन के नीचे एक लंबा और पतला बार देखते हैं जिसे क्या खाया जाता है सेवकर्मां के एक टास्क बार ब्लूरे डिस्क की धारक शमता या storing capacity के विस्तार की सीमा क्या है और उत्तर करमांग 3 पचीस जीवी से लेके पचास जीवी नीमन लिखित में से कौन सी कंप्यूटर की बाश्या नहीं है लेकिए परशनी के ओप्शन को देख करके आप समझ रहे होंगे उत्तर करमांग 3 इसका सही उत्तर है सुमात्रा कंप्यूटर की किस मेमरी को रेम से अक्सर प्रयोग की जाने वाली सूचना को संग्रह करने में प्रयोग किया जाता है और इस परशन का सही जवाब होगा उत्तर करमांग के कैश मेमरी एक बेसिक टेक्स एडिटिंग प्रोग्राम है और सामाने रूप से इसका अप्योग टेक्स फ़ाइल को देखने वे एडिट करने के लिए होता है और इसका सही उत्तर है देकि नोटपेट से संबंदित भी दो या तीन प्रकार से अलगलग तरह से प्रेशन पुछे जाते हैं जिनको हमने इस मोक टेस्ट में यूज में ले लिया है एक ट्रैंग प्रोग्राम है जिसका उप्योग ग्राफिक इमेज को त्यार करने और मोडिफाई करने के लिए किया जा सकता है और इसका सही उत्तर होगा पैंट उत्तर करवांग दो विंडोज में एक पावर सेविंग की अवस्ता है और इसका सही उत्तर होगा स्लिप इस्क्रीन पर एक आयताकार भाग है जिस पर सूचना और अन्य प्रोग्राम शोग किये जाते हैं और इस प्रशन का सही उत्तर होगा उत्तर करवांग तीन देखिए यहाँ पर आप उत्तर करवांग एक मान के चलें और इसका उत्तर करवांग एक सही उत्तर होगा आइकन यूजर के बारे में सूचना संग्रहित करने वाली फाइले खेलाती है सही उत्तर करवांग दोगा कुकीज नीमने लिखित खतनों में से कौन सा खतन आसकते है CRT मोनिटर सबस्यादिक पतला मोनिटर होता है ओप्शन दो है डॉट मैट्रिक सरवातिक गतिवाला कम्प्यूटर है अगला ओप्शन है कैश मेमोरी मुख्य मेमोरी से दीमी है और अगला स्टेटमेंट है बार कोड डीडर एक इन्पुट उपकरण है और अगला बर्शन का उत्तर होगा A, B और C तीन कथन गलत है केवल चोथा कथन ही इसमें सही है फाइल के नाम के दो भाग होते है और इसमें का सही होगा उत्तर करवांग चार दो और तीन दोनो चुकि फाइल को जब भी हम सेव करते हैं तो फाइल का नाम हम अपनी तरफ से डालते हैं और जो फाइल का एक्स्टेंशन है वो सौर्ट वेर के डिफॉल्ट एक्स्टेंशन के साथ सेव हो जाता है आतर जब भी आप फाइल सेव करते हैं तो आपकी फाइल फाइल नेम और एक्स्टेंशन के साथ सेव होती है इसका उप्योग करके हम टेक्स्ट में मूव कर सकते हैं सही उत्तर करमांग दो होगा माउस ओप्रेटिंग सिस्टम का क्या कार्य है उत्तर करमांग चारिस का सही उत्तर होगा मोलिक इस्तर पर कंप्यूटर को कंट्रोल करना नीमन लिकित में से कौन एक फाइल कंप्रेशन प्रोग्राम है और आप लोग सब जानते ही है कि विंजी पे कैसा प्रोग्राम है जो बड़ी फाइलों के साइज को छोटे करने के काम में आता है सही उत्तर करमांग एक होगा स्क्रीन पर एक आयताकार भाग है जिस पर सूचना और अन्य प्रोग्राम प्रदर्शित किये जाते है विंडो ओपरेटिंग पर नाली जब एक साथ एक सेधी कनूप्रियोग पर कारे करता है तो वह योग्यता क्या खेलाती है सही उत्तर करमांग चार होगा मल्टि टास्किंग जब हम एक से जादा काम करते है तो उस प्रोसेस को मल्टि टास्क कहते है और इस तरह के साथ आपकी ये मोग टेस्ट दो कंप्लीट होता है अभी मोग टेस्ट तीन से लेकर के मोग टेक्स 10 तक हम और डालेंगे तो लेकर वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें धन्यवाद